आज पौधों के लिए लिक्विड खाद बनाएंगे और ऐसी Power boost खाद बनाएंगे जो पौधे में एकदम से ग्रोथ दिखाई देगा और फलवार भी बहुत होगी। उसके लिए हमने कुछ चीज़ें इकट्ठी की हैं, वो सारी चीज़ें मैं अभी आपको बताऊंगा। और ये इतनी पावरफुल खाद होगी कि जिस पौधे में आप डाल देंगे, जैसे मिर्ची का पौधा, मिर्ची के पौधे में बहुत ज़्यादा ग्रोथ होगी, इसमें लौकी के पौधे में बहुत ग्रोथ होगी, बेल वाली सब्जियों में ग्रोथ होगी, फूल वाली सब्जियों में ग्रोथ होगी। और ये इजी तौर से अपने घर पे ही सारी सामग्री हैं जिनसे ये खाद बनेगी और बहुत ही पावरफुल खाद होगी। मैं नमस्कार मित्रों, मैं राजीव कुमार कानपुर से किचन गार्डनिंग चैनल पर मेरी हरी भरी छत पर आपका स्वागत है। आज हम लोग बात करेंगे, एक boost Power बनाने जा रहे हैं जो लिक्विड खाद होगी, इतनी बूस्ट होगी कि जिसको हम पौधों में, बेल वाली सब्जियों में, फल वाली सब्जियों में, जैसे जिस भी पौधे में डालेंगे उसमें ग्रोथ बहुत तेज़ होगी। और ये इतनी तेज़ ग्रोथ करेगा, जैसे हमारी लौकी का पौधा है, मिर्ची का पौधा है, इतनी मिर्ची लगेगी कि आप मिर्ची तोड़ते तोड़ते परेशान हो जाएंगे। इतना पावरफुल ये खाद होगा और लिक्विड खाद होगा। ये खाद अपने घर पे ही उपलब्ध होगी और इसको बनाना कैसे है मैं आपको बताऊंगा। ये सारी सामग्री अपने घर पर उपलब्ध है, मैं कैसे बनाना मैं आपको बताता हूँ। देखिए, इसके लिए क्या करना है आपको, जैसे मैंने ये अभी ये देखिए, ये चाय की पत्ती है, घर पे ही उपलब्ध होती। 100 ग्राम चाय की पत्ती को लेना है और वो 100 ग्राम चाय की पत्ती में 1 लीटर पानी आप डाल दीजिए। 1 लीटर पानी डालने के बाद में आप इसको खूब अच्छी तरह से खौलाना है, लगभग 10-15 मिनट इसको खौलाना है। 10-15 मिनट जैसे पानी थोड़ा कम हो जाएगा तो आप बड़े बर्तन में लीजिए, जैसे 2 लीटर का भगोना है उसमें उसमें ले लीजिए, उसमें 100 ग्राम चाय की पत्ती डालिए और 2 लीटर पानी भरिए और उसको खौलते खौलते जब 1 लीटर पानी बचे तब उसको बंद कर देना। बंद करने के बाद ये ठंडा करके, जैसे मैं ले आया हूँ, मैं ये देखिए ये चाय की पत्ती का पानी ठंडा करके ले आया हूँ। अब इसके बाद में आपको इसको एक इस तरह से आपको, ये मेरा 50 लीटर का ड्रम है, इस 50 लीटर के ड्रम में ये चाय की पत्ती ऐसे डाल देनी। ये देखिए आपको दिख रहा होगा चा, चाय की पत्ती, ये 50 लीटर के ड्रम में ये चाय की पत्ती के सहित डाल दीजिएगा। इसमें जो चाय की पत्ती छानना नहीं है, जो चाय की पत्ती है उसको छानना नहीं है, उसको डायरेक्ट ऐसे ही डाल देना है और इसको बाद में धुल के भी इसमें डालना है। इसके बाद क्या करना है कि हर घर में दही उपलब्ध है, जैसे दही ख़राब हो गया है, खट्टा हो गया है और बहुत पुराना हो गया है, उस दही को फेंकना नहीं है। उस दही को देखिए मैंने क्या किया है, इस तरह से 5 किलो दही लिया है, ये 5 किलो दही है और इसको मिक्सी के अंदर मिक्सी के अंदर मैंने जो है ना इसको अच्छी तरह से डाल के और फेंट लिया है। खूब अच्छी तरह डाल के फेंटना है, जिसमें इसमें बिल्कुल कण ना रह जाए। जो छोटे छोटे कण रह जाते हैं तो वो ना रह जाए, इसलिए मिक्सी के अंदर डाल के फेंटना है। और ये 5 किलो मैंने लिया है। 5 किलो फेंटने के बाद अब मैं इसको भी इसी के अंदर मैं आपको डाल के दिखाता हूँ। इसी ड्रम के अंदर इसको भी डालना है। पाँच किलो ये मट्ठा जो दही से हमने बनाया है, ये पाँच किलो मट्ठा भी इसी के अंदर डालना। देखिए इसका कलर जो है ना तुरंत चेंज हो जाएगा, क्योंकि इसके अंदर चाय की पत्ती पड़ी। चाय की पत्ती के अंदर ऐसे बहुत से जैविक खाद है जो बहुत फ़ायदा करती है पौधों के लिए। अब इसके बाद में हम आपको बताएंगे इसके बाद में क्या करना है। इसके बाद में ये गुड़ लेना है, एक छोटा सा डब्बा जो है ना गुड़ लेना है, लगभग ये समझ लीजिए सौ ग्राम डेढ़ सौ ग्राम गुड़ लेना। गुड़ को इसके अंदर गुड़ को भी डाल देना है। गुड़ डालने के बाद मट्ठा क्यों डालना है? मट्ठा के अंदर, दही के अंदर सूक्ष्म जीव जीवाणु बहुत ज़्यादा होते हैं जो हमारे पौधों के लिए बहुत फ़ायदा करते हैं। और इसके बाद इसके अंदर कापर भी, ये देखिए मेरे पास कापर है, इस कापर को भी इसके अंदर डाल देना है। कापर डालने के बाद इसके अंदर पानी नहीं भरना है। पानी इसलिए नहीं डालना है, इसके अंदर बेस डिकम्पोजर से ये पूरा ड्रम भर दिया जाएगा। और ये पतला, काफ़ी पतला करना है, पचास लीटर का ड्रम। ये मेरे पास बेस डिकम्पोजर है, मैं बेस डिकम्पोजर से इसके बेस डिकम्पोजर में बहुत छोटे-छोटे सूक्ष्म जीवाणु होते हैं जो हमारे पौधे के लिए बहुत फ़ायदे कर, फ़ायदा करते हैं। जैसे हमारी मिट्टी में अब गुड़ क्यों डाला है हमने? गुड़ इसलिए डाला है कि जो हमारे सूक्ष्म जीवाणु हैं, ये गुड़ उनका भोजन है, वो जीवाणु इसमें बने रहेंगे और अपना भोजन खाते रहेंगे और अपनी संख्या बढ़ाते रहेंगे। क्योंकि हमारी मिट्टी में जीवाणुओं की संख्या बढ़ानी है, क्योंकि जो हम लोग जिस खेत से या जिस यहाँ से मिट्टी लेके आते हैं उसमें इतने रासायनिक तत्व मिलाए जाते हैं, इतने ज़्यादा रासायनिक। ये देखिए हमने इसमें अपना वेस्ट डिकम्पोजर भी डाल दिया। अभी और इसको भरना है। अभी मैं, मेरे पास सौ लीटर वेस्ट डिकम्पोजर हर वक्त तैयार रहता है, वो इसके अंदर मैं अभी और मिलाऊंगा, पूरा भर दूंगा। इसके बाद ये इक्कीस दिन मैं इसको ऐसे ढक के रखूँगा और इसको छाया वाली जगह में रखना है। क्योंकि छाया वाली जगह में इसलिए रखना है क्योंकि इसके अंदर महीन जीवाणु हैं, वो जीवाणु ना मरे। और सुबह शाम इसको डंडे से चला दूंगा, चलाने के बाद छाया में ढक के रखना है। सूक्ष्म जीवाणु करते क्या हैं? सूक्ष्म जीवाणु जो हमारे होते हैं, ये हम लोग मिट्टी खेत से ले आते हैं, कहीं से मिट्टी ले आते हैं, उसके अंदर यूरिया डीएपी का इतना कीटनाशक का इस्तेमाल होता है कि उसके जीवाणु सारे ख़त्म हो चुके हैं, उसके अंदर जैविक बिल्कुल ख़त्म हो चुका होता है। इसलिए हमको अपनी मिट्टी के अंदर जैविक पैदा करना है। जितना जैविक मिट्टी के अंदर हम पैदा कर लेंगे उतनी मिट्टी हमारी पावरफुल बन जाएगी, उतनी ताकतवर बन जाएगी। क्योंकि किसानों ने इतना यूरिया डाल डाल के हम कहीं से मिट्टी लेके आए उसके अंदर यूरिया है, और हमें यूरिया वाली खेती नहीं करनी। अपने गमलों में जो हम सब्जी उगा रहे हैं तो यूरिया रहित खेती करनी है, हमको बिल्कुल जैविक खेती करनी है। इसलिए जीवाणुओं हमको, जीवाणु हमको सबसे ज़्यादा अपनी मिट्टी के अंदर जीवाणु पैदा करने हैं। अब जीवाणु कैसे पैदा होंगे? ये खाद जब हम डालेंगे तो हमारे ये जीवाणु करते क्या हैं, जो भी हमारे अपने अपने खाद के अंदर, मिट्टी के अंदर जो खाद मिलाई है, वो खाद इधर वेस्ट पड़ी होती है, जीवाणु उसको खाते हैं। उस खाद को खा के और हमारे पौधों को देते हैं। पौधे की जड़ों में ग्रोथ बढ़ती है, पौधे की जड़ को मिट्टी मिलती है, वो ताकत तो वो पौधा बहुत तेज़ बढ़ता है। इसके बाद उसमें फलवार बहुत तेज़ आती है। इसलिए इसके अंदर जैविक है, बहुत जीवाणु हैं। ये जीवाणु अपने अपना परिवार बढ़ाएंगे। अपना जब ये परिवार बढ़ा लेंगे तब हमारे ग्रोथ हमको दिखाई देगी। ये मैं अपने पौधों में बहुत समय से इस्तेमाल कर रहा था और देखिए मेरे पीछे आप ग्रोथ पौधों की कितनी अच्छी फलवार होती है। पौधों में आप देखिए मेरे पीछे कितनी लहलार हैं मेरे पौधे। और ये इसी का एक रीज़न है कि मैं इस तरह की समय समय पर इस तरह से खाद बना बना कर अपने पौधों में डालता रहता हूँ। हाँ, एक ही जैसी खाद बराबर नहीं डालनी चाहिए हर समय। जैसे हम आप जो है ना दाल रोटी सब्जी एक बार खाएं और तीसों दिन अगर दाल रोटी सब्जी खाएंगे तो हमको वो प्रोटीन वो तत्व नहीं मिलेंगे। इसलिए समय समय पे हमको बदलते भी रहना है। आज इस हफ्ते आपने ये वाली खाद डाल दी, अभी मैं आपको और खादें बनाऊँ बताऊंगा बना के वो खाद डालनी, जैसे अठारह तत्वों वाली खाद है वो आप डाल दीजिए। इस तरह से हर बार बदल बदल के आपको खाद डालनी है। और ये इस किस दिन बाद जब ये बन जाएगी तो इसको डायरेक्ट पौधे में नहीं डालना है। इसका एक लीटर इस तरह से आप, जैसे ये मेरा दस लीटर का है, ये दस लीटर का मेरा कैन है, इसको हजारा बोलते हैं, आ, मतलब माली लोग। इस दस लीटर में आप नौ लीटर देखिए, इसमें दस लीटर लिखा हुआ है, ये देखिए दस लीटर लिखा हुआ है इसमें, और इसमें नौ लीटर पानी भरना है। नौ लीटर पानी भर के ये जो हमारी खाद बन के तैयार होगी इक्कीस दिन बाद, इसी को एक, और जितनी ये पुरानी होती जाएगी ये कभी नहीं ख़राब होगी। कुछ लोगों ने आपने सुना होगा कि ये जो है ना थोड़े दिन बाद इसको इस्तेमाल कर लेना, जल्दी ही इस्तेमाल कर लेना, नहीं तो ये जो है ना ख़राब हो जाएगी। नहीं, ये नहीं ख़राब होगी क्योंकि इसके अंदर मैंने वेस्ट डिकम्पोजर डाला है, पानी नहीं डाला। हाँ, अगर इसके अंदर हम पानी डाल देते तो ये जल्दी ख़राब हो जाता। इसलिए कभी भी कोई भी खाद बनाए आप अपने घर पे वेस्ट डिकम्पोजर ज़रूर बना लें और हरदम तैयार रखें। वेस्ट डिकम्पोजर से जो खाद आप बनाएंगे उसमें जीवाणुओं की संख्या बहुत ज़्यादा होती है। हमारी खेती में हमको जीवाणु ही तो चाहिए और हमें क्या चाहिए, इसीलिए हमारी खेती में इतनी लहराती हुई फसल होती है। आपने देखा होगा मेरे को हर दूसरे दिन तीसरे दिन मैं अपनी फसल इतनी ज़्यादा तोड़ता हूँ कि मैं आज जब से मैं खेती कर रहा हूँ मैं बाज़ार से केवल आलू प्याज ही खरीदता हूँ। इसके अलावा मैं कोई सब्जी अपने घर के लिए बाज़ार से नहीं खरीदता हूँ। यह जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें और लाइक करें। नमस्कार, मैं राजीव कुमार कानपुर से किचन गार्डनिंग चैनल पर।